हलो दोस्तों आज हम बनाएंगे करेला सेमी और मुली की सबजी अब इसमें डालते हैं हम जीरा लप्तियों और मिल्की अब इसमें हम डालेंगे सेमी इस पस्की से जूंद लेंगे थोड़ा गोल्डन हमें तक अब इसमें रखकर लगा लेंगे और थोड़ा पकने बेंगे अब इसमें मुली को एच करेंगे करेला को हम बाद में डालेंगे अलाज़ा पास में साथ में अठाने पेनी को अब इसमें मुली डालेंगे इसको फोड़ा भूड़ा लेंगे तर्मस तला लेंगे तो मिनट हो गया अब बसको में काल देंगे हम अब करेला को तलाओंगे अब इसमें करेला को डालेंगे इसको अब इसमें करेला को डालेंगे इसमें अब हम टमाटा डालेंगे देखे इसको अच्छे से हमने भून दिया है धिने आज में इसको भून जे ने तो जल जाएगा अब इसमें हम टमाटा डालेंगे जाएगे तोड़ी से जैसे मैंने हरी मिछी डाली जाएगे आपने के मथल दी एक्चम में धुनिया पॉडर आप अगर हिंक के इस्तिमाल करते हैं तो इसे भी डाल सकते हैं अब इसको हम धाग देगी अब इसे नमक डालें नमक अलत्रिया में साथ डालें अब इसको तो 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 पकाएंगे तो इससे कबजी तो इसमें एड करेंगे अब इसमें थोड़ा सा पाने डालेंगे ताकि तमाटा अच्छे सगल जाए अब अगर आप करेला को जाड़ा दे तक भूणना नहीं चाहते तो करेला को काट कर धो लिजिए और इसमें नमक हल्दी करके दूप में घंटा सुखा दीजिए अब इसमें हम सेमी और मुली की सबजी को एड करेंगे जिसको हमें भूण के रखा था अब इसको मिक्स कर देंगे इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद धाग देंगे हैं कुछ सेकेंड के लिए अब इसको खोर कर देखते हैं दो मिनेट हो गया है इसको पकते अब इसमें पानी डालेंगे लग धाग एग दिश्टाव लास आब इसको पकने देंगे बीच में ढकन खुल के ठोड़ा ठोड़ा चमच चला लेंगे यूपर मीची अच्छे से हो अब सब्जी पक्टे त्यार है देखिए पुरा सूप गया है सब्जी अब इसमें धन्य पक्टे डालें और सारव करी खाने के लिए आप चाहें ते इसको और सुर्खा कर सकते हैं थोड़ा सा रोटी चामाल के साथ खाएं वीडियो देखने के लिए भन्यवाद